मुंगे, सुर्जना या सहजन कुपोशन दूर करने में एक महत्वपूर्ण पौधा है अफ्रिकन देशों में इसे बाताओं का सबसे अच्छा दोस्त और पश्शिमी देशों में इसे न्यूट्रिशन डाइनमाइट के नाम से जाना जाता है सौ से भी अधिक तरीकों से इसका उप्योग पोशन के लिए होता है मुंगे की फली से जहां स्वादिष्ट सबजी बनती है तो वहीं इसे सेख कर खाने से ये मुंग फली जैसा स्वाद देता है मुंगे की बीज से तेल, छाल, पत्ती, गोंद और जड़ से आयरवेदिक दवाईयां और तने फूल पत्ती से खादी तेल मिलता है मुंगा तीन सो से भी अधिक बिमारियों के उपचार में काम आता है 100 ग्राम मुंगे की पत्तियों में दही से 9 गुना अधिक प्रोटीन, संत्रे से 7 गुना अधिक विटामिन C, गाजा से 4 गुना अधिक विटामिन A, केली से 15 गुना पोटेशिम, पालक से 25 गुना आयरण और दूद से 17 गुना ज्यादा केल्शिम होता है मुंगे के बीज के चोंड से पानी शुद्ध किया जा सकता है इस तरह मुंगा आज की युक की संजीवनी बूटी है मुंगे की पत्तियां शीशू और बढ़ते बच्चों के लिए टॉनिक के समान है इसके पत्तियों के 25 ग्राम चोंड से बच्चों को 42 प्रतीशत प्रोटीन, 125 प्रतीशत कैल्शियम, 6 प्रतीशत मैगनेशियम, 74 प्रतीशत आयरण, 41 प्रतीशत प्रतीशियम, 272 प्रतीशत विटामिन A और 22 प्रतीशत विटामिन C की पूर्ती होती है इसकी पत्यों का रस बच्चों को दूद में मिला कर देने से बच्चों की हड्डियां मजबूत होती है महिलाओं को मुंगे से कैल्शियम, विटामिन, आइरन और अमीनो अमल मिलता है मुंगे की पत्यों का रस गर्भवती माताओं को प्रसव पीड़ा से राहत देता है और इससे माताओं में दूद का स्राव भी अधिक बढ़ जाता है मुंगे को लगाने के लिए ताजे बीजों को रात भर पानी में भिगोएं खाद और बालू रित मिली आड़ भाई चार की पॉलिथिन बेग में दो बीज प्रती बेग के अनुसार एक से दो इंच की गहराई में बीज को लगाएं एक माह बाद पौधों को डियर्ड भाई डियर्ड के गड़े में लगाएं और हलकी सिचाई करें छे माह बाद ये पौधा फल देने लगता है मुनगे की पत्तियां भी बहुत लाबदायक है इसे भंडारित भी किया जा सकता है सरुटधमी से पीड से तोड़ें, चाया में सुखाएं, कूट कर बारिक करें फिर इसे च्छान लें और फिर आप इस चूंड को सबजी में मसाले की रूप में काढ़ा बना कर या फिर इस रोटी के आटे में गूत कर आप उपयोग कर सकते हैं और तोर आप इसकी चोंड को टी एचार की पाउडर में मिला कर लड़ू और चक्की भी बना सकते हैं और साथ ही डाइट चार्ड के माध्यम से ये बता सकते हैं कि किस वजन की बच्चे को कितनी मात्रा में मुनगी का पाउडर देना है